तो हेलो दोस्तों कैसे हो आप लोग मैं उम्मेध करता हूं आप लोग बढ़िया होंगे तो दोस्तों क्या आप भी चाते हो अपने WhatsApp पे चैट Lock लगाना एन्ड दोस्तों उसमें चैट Lock लगाते हो तो Fingerprint आपका मांगा जाता है तो दोस्तो बस आप बने रहो मेरे वीडियो में सुरू से अन तक और दोस्तो अगर आप मेरे चैनल पे लए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बैल आगन को वाल पर प्रेस कर दो ताके मेरे आने वाले वीडियो को आप निशना कर पाओ तो दोस्तो चलते हैं हमेशा कितर अपने mobile phone की screen पे बिना आपका time waste किये हुए तो दोस्तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो मैं अपने mobile phone की screen पे आ चुका हूँ और दोस्तो आपको WhatsApp पे chat log without fingerprint का लगाने के लिए simple सा अपने WhatsApp application को open कर लेना है और दोस्तो WhatsApp application को open करने के बाद आपको यहाँ पे simple सा जो भी chat को lock लगाना चाहते हो बिना fingerprint का आपको simple सा वो chat को थोड़ी देर के लिए click करके रखना है कुछ इस तरह से मैं यहाँ पे यह chat में lock लगाना चाहता हो बिना fingerprint का तो दोस्तो मैंने इस पर थोड़ी देर के लिए click करके रखा और उसके बाद आपको यहाँ पे कुछ इस तरह से आपका चैट जो select हो जाएगा और दोस्तो उसके बाद आपको यहाँ पे सबसे उपर right side में यहाँ पे आपको three dot बना हुवा कुछ इस तरह आपको दीखेगा यहाँ पे देख सकते हो दोस्तो सबसे उपर खोने में तो इस पर आपको simple सा एक बर click कर देना है तो दोस्तो मैं इस पर click कर देता हूँ दोस्तो इस पर क्लिक करने के बाद यहां पर आपको एक option मिल जाएगा log chat का यहां पर देख सकते हो दोस्तो लिखा हुआ log chat तो दोस्तो आपको यहां पर simple यह log chat वाले option पर क्लिक करना है सबसे नीचे आपको दिखेगा block और उसके उपर दिखेगा आपको log chat तो इस पर आप सिंपल सा एक बर क्लिक कर दोगे तो दोस्तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ एंड दोस्तो इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर सिंपल सा दोस्तो कंटीनिव वाले ओप्शन पर क्लिक कर देता हूँ एंड दोस्तो कंटीनिव वाले ओप्शन पर क्लि लगर्प्रिंट को और दोस्तों वेरिफाइं करने के बाद आप यहाँ पर थोरा सिटरोड डाउन करोगे एंड स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपके सामने यहाँ पर लॉकेट चैट का जो एक ऑफशन मिल द्लिया यहाँ देख सकते हूं तो इस पर मैं क्लिक करता हूं एंड इस पर क्लिक करने के बाद इसको अपने finger या face से verify करना है तो मैंने verify कर लिया दोस्तो and verify करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो chat जो हो चुका है लेकिन दोस्तो मेरा जो chat है lock हुआ fingerprint से fingerprint से lock हुआ है या फिर आप face से भी हो सकता है लेकिन दोस्तो आपको बिना fingerprint का आपको WhatsApp पे chat lock लगाना है दोस्तो बिना fingerprint का chat lock लगाने के लिए आपको यहाँ पे simple सा यह chat को lock करने के बाद यहाँ से back आ जाना है दोस्तो यहाँ पे back आने के बाद आपको यहाँ पे अपने phone की setting को open करना है मैं यहाँ पर अपने phone की setting को open कर लेता हूँ तो आप यहाँ पर देख सकते हो setting application आपको यहाँ पर दिखेगा तो इसको मैं open कर लिया है और दोस्तो इसको open करने के बाद यहाँ पर आपको थोरा सा scroll करना है दोस्तो एंड स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे आपको एक option मिलेगा password and security का यहाँ पे देख सकते हो दोस्तो password and security का तो दोस्तो आपको यहाँ पे simple सा इस पर click कर देना है एंड दोस्तो इस पर click करने के बाद आपके lock screen पे password set होता है यहाँ फिंगर प्रिंट यहाँ पिर pattern आपको simple सा यहाँ पर फीचर फूल के आ जाएगा यहाँ पर आपके सामने तो इसको बंद करने के लिए simple सा मैं यह फिंगर प्रिंट वाले option पे click करता हूँ and इस पर click करने के बाद मैं यहाँ पे lock screen का pattern fill कर देता हूँ दोस्तो और pattern fill करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो मेरा यहाँ फिंगर लिखा हुआ है finger 1 तो इसको मैं यहाँ से delete कर देत हूँ इसको delete करने के लिए simple सा आपको right साट में यह three dot पे click करना है and इस पर click करने के बाद दोस्तो यहाँ पे आपको simple सा delete वाले option पर एक बार click करना है and फिर से आपको यहाँ पर delete this fingerprint वाले option पर नीचे click कर देना है तो दोस्तो तो मैं यहाँ और देख सकते हो मेरे lock screen पे not enrolled लिखा हुआ है मतलब ये off है and fingerprint भी off हो चुका है and ये दोनों को आपको off कर देना है and off करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ से back आना है and back आने के बाद आपका simple सा अपना whatsapp open कर लेना है and whatsapp open करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको locket chat जो भी आपका लगा हुआ है जो भी आपका chat lock है उसको simple सा देखने के लिए scroll down करना यहाँ पे नीचे and scroll down करने के बाद simple सा दोस्तों ये locket chat वाले option पे उपर में क्लिक कर देना है तो दोस्तों मैं इस पर क्लिक करता हूँ and इस पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो लिखा हुआ enter lock screen password तो मैं यहाँ पे password जो भी मेरा lock screen पे pattern मैंने set कर रहा हुआ है वो verify कर लेता हूँ तो दोस्तों मैंने यहाँ पे pattern lock जो फिल कर दिया है and pattern feel करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो locket chat का जो फीचर जो खुल के आ चुका है मेरे सामने and दोस्तों बिना fingerprint का मैंने chat lock WhatsApp पे इनेबल कर दिया है इस पर fingerprint मेरा नहीं ले रहा है सिर्फ और सिफ मेरे lock screen के pattern lock से यहाँ पे मेरा locket chat जो है open हो जा रहा है जो भी chat को मैंने lock कर रहा है सिर्फ और सिफ मेरे pattern lock से open हो रहा है मेरे fingerprint से open नहीं हो रहा है दोस्तों आप भी कुछ इस तरह से अपने chat lock को बीना fingerprint का लगा सकते हो without fingerprint का जो है chat lock WhatsApp पे लगा सकते हो जो कि मैंने आपको बताया है same process आपको वैसा ही करना है तो दोस्तों बस यही था आज का वीडियो मैं उम्मीद करता हूँ मैंने वीडियो में आपको सब कुछ अच्छे से बताया है वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को एक like कर दो और दोस्तों अगर आप में चैनल पे नहे थे तो चैनल को सब्सक्राब कर लो मिलते हैं किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए बाई बाई टेक केर